हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। मैं शुभम पुरोहित, आपका ज्योग्राफी एजुकेटर, स्वागत करता हूं आपके favourite YouTube channel Magnet Brains पर। मैग्नेट ब्रेन्स जो कि फेमस है पूरे इंडिया में क्वालिटी कंटेंट सिस्टमेटिकली प्रोवाइड करने के लिए, जहां पर आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की सभी कक्षाएं मिलती हैं इंग्लिश मीडियम में, और छठवीं से लेकर बारहवीं तक हम आपको प्रोवाइड करते हैं हिंदी माध्यम में सभी कक्षाएं। साथ ही साथ अगर आप ई नोट्स और ई बुक्स लेना चाहते हैं तो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हिंदी माध्यम में हम जिन बोर्ड्स को कवर करते हैं वो बोर्ड्स हैं Delhi board, Bihar board, U P board, M P board और rajasthan board. इन सभी बोर्ड्स में आप हमारी कक्षाएं अवेल कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, हम लोग कक्षा ग्यारहवीं की बुक जिसका नाम है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक का चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं। चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है महासागरीय जल संचलन। इस चैप्टर को हम लोगों ने विभिन्न वीडियोस के माध्यम से कंप्लीट कर लिया था और चैप्टर के कंप्लीट होने के बाद हम लोगों ने एनसीईआरटी सॉल्यूशंस और इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण एमसीक्यूज प्रश्न भी देख लिए थे। आज की इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। दरअसल एग्जाम टाइम में आप लोगों की डिमांड होती है कि सर सिलेबस बहुत बड़ा है, इस बुक में बहुत ज़्यादा चैप्टर हैं, अगर आप हर चैप्टर से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न हमें बता देंगे तो एग्जाम में हमारी मदद हो जाएगी। तो बस आपकी इसी सुविधा का ध्यान मैग्नेट ब्रेन्स रखता है और हम लेकर आए हैं महासागरीय जल संचलन इस चैप्टर से संबंधित कुछ बेहद महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न, साथ ही साथ कुछ वैकल्पिक प्रश्न भी यहाँ पर सम्मिलित किए गए हैं। उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कुछ वैकल्पिक प्रश्न जो है हम लोग देख लेते हैं, उनका उत्तर आप लोगों को देना है। लगभग पांच वैकल्पिक प्रश्न जो हमें लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है हम लोग देखने वाले हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया गया है, पृथ्वी तथा चंद्रमा की न्यूनतम दूरी होती है। मतलब पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की जो न्यूनतम दूरी है उसे हम क्या बोलते हैं? अपसौर, उपसौर, उपभू और अपभू। अच्छा, दूरियों से संबंधित जो है आप लोगों को ये चार जो टर्मिनोलॉजी है वो पता होनी चाहिए कि अपसौर क्या होता है। भाई पृथ्वी और सूर्य की जो मैक्सिमम दूरी होती है, किसकी? पृथ्वी और सूर्य की जो मैक्सिमम दूरी होती है उसको हम लोग बोलते हैं अपसौर। मैक्सिमम दूरी जिस डेट को होती है उस दिन हम बोलते हैं कि भाई अपसौर की स्थिति बनी हुई है।
पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो मिनिमम दूरी होती है, क्योंकि हमें पता है कि जो पृथ्वी होती है वो सूर्य के दीर्घवृत्ताकार कक्षा में जो है वो परिक्रमा लगाती है। हमें पता है जैसे ये सूर्य है और ये मान लीजिए पृथ्वी है, तो दीर्घवृत्ताकार कक्षा में जो है पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा लगाती है। और हमें ये पता है कि कभी ना कभी सूर्य जो है पृथ्वी के नज़दीक होता है और कभी ना कभी दूर होता है। बस इन दोनों ही स्थितियों को उपसौर और अपसौर बोलते हैं। जब मिनिमम दूरी होती है, न्यूनतम दूरी होती है, तो हम इसे उपसौर बोलते हैं। ठीक है, नाम से ही स्पष्ट, सौर मतलब सन की बात हो रही है, अपसौर जब मैक्सिमम दूरी होती है। लेकिन यहाँ पर बात पृथ्वी और सूर्य की नहीं हो रही है, पृथ्वी और चंद्रमा की हो रही है। पृथ्वी और चंद्रमा की जो न्यूनतम दूरी होती है इसे बोलते हैं उपभू। क्या बोलते हैं? उपभू। और जो मैक्सिमम दूरी होती है इसे बोलते हैं अपभू। ठीक है, तो मैक्सिमम दूरी को अपभू बोला जाता है, मिनिमम जो दूरी होती है उसे उपभू बोला जाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, उपभू। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरा प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। बोला गया है कि वृहद ज्वार आते हैं, वृहद ज्वार कब आते हैं? तो हम लोगों ने ज्वार भाटे के बारे में पढ़ा हुआ है, हम लोगों ने वृहद ज्वार कब आते हैं, निम्न ज्वार कब आते हैं, इसके बारे में बहुत अच्छे से अध्ययन किया हुआ है। तो मैंने आप लोगों को बताया था कि पूर्णिमा और अमावस्या के दिन जो है वो वृहद ज्वार हम लोगों को देखने को मिलते हैं और ये रेखीय स्थिति होती है। याद रखिएगा, रेखीय स्थिति में यानी सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी जो है अगर एक सीधी रेखा में आ जाते हैं और ये कंडीशन अगर अमावस्या पूर्णिमा को होती है तो वृहद ज्वार आते हैं। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये प्रश्न भी बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। याद रखिएगा, जब हम ग्रहण पढ़ते हैं, ज्वार भाटे पढ़ते हैं, तो उसमें अमावस्या, अष्टमी, सप्तमी इनका भी रोल होता है, लेकिन वृहद ज्वार में अमावस्या और पूर्णिमा जो है ये जो तिथियां होती हैं बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन ए, अमावस्या व पूर्णिमा को। प्रश्न नंबर तीन हम लोग देख लेते हैं। चलिए मैं पहले वाले प्रश्न से संबंधित आप लोगों से एक प्रश्न जो है वो पूछता हूं कि अमावस्या जो है वो कब होती है। आप मुझे बताइए अमावस्या कब हमें देखने को मिलती है, कब होती है, क्या होती है कंडीशन सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा की। आप लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। चलिए तीसरा प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। विश्व के उच्चतम ज्वार आते हैं, मैक्सिमम जो हाइट है हम लोगों को पानी की कहां पर देखने को मिलती है? उच्चतम ज्वार की बात हो रही है। फंडी की खाड़ी, फ्यूनिया की खाड़ी, मैक्सिको की खाड़ी और कारपेंट्रिया की खाड़ी। आप लोगों को चार विकल्पों में से एक का उत्तर बताना है कि आ, कौन सी खाड़ी जो है यहाँ पर उच्चतम ज्वार लाती है। हम लोगों को एनसीईआरटी की बुक में इसी चैप्टर में एक खाड़ी का जिक्र बहुत अच्छे से किया गया है। याद है आप लोगों को चैप्टर में एक बॉक्स मैंने बताया था जिसमें फंडी की खाड़ी का जिक्र किया गया था कि यहाँ पर मैक्सिमम ज्वार आते हैं। कहाँ पर है ये? मैक्सिको की खाड़ी, यू एस ए और जो कनाडा होता है उसकी पूर्वी सीमा पर फंडी की खाड़ी देखने को मिलती है। मैं बार बार आप लोगों से बोलता हूं कि जब भी इस तरीके के प्रश्न आते हैं, जैसे कि यहां पर इसका उत्तर क्या है, फंडी की खाड़ी, तुरंत जो है आप लोगों को वीडियो पॉज करनी है, मैप पर जाना है। मैप नहीं है जो कि गलत बात है अगर मैप नहीं है तो, लेकिन मैप नहीं है तो गूगल पर जाएं, मैप पर देखें कि फंडी की खाड़ी की स्थिति क्या है। क्या होगा कि एग्जाम टाइम में आप लोगों को अलग से कोई प्रश्न नहीं होंगे, बस एक जो है मैप आप लोगों को थमा दिया जाएगा और उसमें लिखा होगा कि फंडी की खाड़ी लोकेट करके मैप पर बताइए कि कहां पर है। तब आप लोगों को बनेगा नहीं है, सिलेबस का ही आपको लगेगा कि ये तो हमारे सिलेबस में नहीं है। ठीक है, तो फंडी की खाड़ी में विश्व के उच्चतम ज्वार देखने को मिलते हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए चौथे नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। निम्नांकित में से कौन सी धारा अटलांटिक महासागर में नहीं बहती है? बेहद महत्वपूर्ण प्रश्न। हम लोगों ने प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर से चलने वाली कुछ गर्म और ठंडी जलधाराओं को देखा था। अटलांटिक महासागर उम्मीद करता हूं आप समझ पा रहे होंगे, जैसे कि ये भूमध्य रेखा है, यहां पर उत्तरी अमेरिका महाद्वीप है, यहां पर दक्षिण अमेरिका महाद्वीप है, यूरोप जो है महाद्वीप है और अफ्रीका है। इनके बीच जो है महासागर, जो महासागर स्थित है, इसको हम लोग बोलते हैं अटलांटिक महासागर। और अटलांटिक महासागर में कौन सी जलधारा बहती है हमें बताना है। गल्फ स्ट्रीम की धारा, हम्बोल्ट की धारा, लेब्राडोर की धारा और फॉकलैंड की धारा। इनमें से दो धाराएं ऐसी हैं जिनको आप आसानी से पहचान सकते हैं। मैंने बताया था लेब्राडोर की धारा और गल्फ स्ट्रीम की जो धारा है, इन दोनों के मिलने से यहाँ पर क्या होता है, घना कोहरा उत्पन्न होता है, प्लैंकटन की पैदावार होती है, छोटी मछलियां यहाँ पर पाई जाती हैं और उनको खाने के लिए बड़ी मछलियां आती हैं। कुल मिलाकर ये क्षेत्र कौन सा क्षेत्र होता है, मत्स्य पालन का क्षेत्र होता है। तो यहां पर दो जलधाराओं को तो हम पहचान पा रहे हैं। अब ऑप्शन बचे हम्बोल्ट की धारा और फॉकलैंड की धारा में, तो सही आंसर इसका होगा हम्बोल्ट की धारा। हम्बोल्ट की धारा जो है वो अटलांटिक महासागर में नहीं बहती है। इसके अतिरिक्त जो फॉकलैंड की धारा है वो भी आप लोगों को दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिल जाएगी, उसके लास्ट में सदर्न टिप के पास। ठीक है, तो सही आंसर इसका है हम्बोल्ट की धारा। चलिए पांचवा प्रश्न और देख लेते हैं कि पृथ्वी पर उपसौर की स्थिति कब होती है। अभी मैंने पहले प्रश्न में आप लोगों को बताया उपसौर की स्थिति मतलब सूर्य और पृथ्वी के बीच की मिनिमम दूरी, कितनी मिनिमम दूरी को हम लोग उपसौर बोलते हैं। एक निश्चित तिथि को उपसौर की कंडीशन बनती है और एक निश्चित तिथि को ही अपसौर की कंडीशन होती है। तो आप लोगों को बताना है जुलाई, अक्टूबर, सितंबर और जनवरी। एग्जैक्ट डेट मुझे कमेंट करके बताइए, आंसर मैं बता दे रहा हूं जनवरी। ठीक है, जनवरी को उपसौर की स्थिति जो है वो बनती है। तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन डी। चलिए, तो दो होमवर्क आप लोगों के वैकल्पिक प्रश्नों से मैंने दे दिए हैं। पहला होमवर्क मैंने दिया है अमावस्या, किस कंडीशन में अमावस्या होती है आप लोगों को बताना है। और दूसरा मैंने दिया है कि उपसौर की कंडीशन निश्चित डेट मुझे बताइए कि कब होती है, जनवरी में। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये पांच प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, मजा आ रहा होगा वीडियो में। अगर वीडियो क्लियर है, मैं जो समझा रहा हूं आप तक पहुंच रहा है, तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए अब हम कुछ बेहद महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया है, समुद्री तरंगें क्या हैं? समुद्री तरंगों के बारे में ये प्रश्न पूछा गया है। मैंने बताया है तरंग जो है वो जल की गति नहीं है, तरंगें ऊर्जा का नाम है। ठीक है, ऊर्जा को ही हम तरंगें बोलते हैं। ऊर्जा कहाँ से आती है ये भी हम समझ चुके हैं, वायु से, वायु से ऊर्जा मिलती है। ठीक है, तो सही आंसर देख लेते हैं। समुद्री तरंगें वास्तव में जल की वह स्थिति है जिसमें जल एक ही स्थान पर ऊपर नीचे होता रहता है, मतलब जल में गति नहीं होती, एक ही स्थान पर जल ऊपर नीचे होता रहता है, परंतु अपने स्थान को छोड़कर किसी अन्य स्थान पर नहीं जाता। अगर जाता तो धारा हो जाती है ना। केवल ऊर्जा का प्रवाह एक स्थान से दूसरे स्थान पर होता है। तो तरंगें क्या है, वास्तव में एनर्जी है, ऊर्जा है, जिसकी वजह से जो ट्रांसफर है वो एक स्थान पर एक स्थान से दूसरे स्थान इस ऊर्जा का होता रहता है। चलिए सातवें नंबर का अति लघुत्तरीय प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। ज्वार भाटा उत्पन्न होने के क्या कारण है? ज्वार भाटा आखिरकार क्यों पैदा होता है? भाई सूर्य चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से, अपकेंद्रीय बल की वजह से ज्वार भाटे आते हैं, ये हम देख चुके हैं। बस जो हम लोगों ने साधारण भाषा में समझा है उसी को यहाँ पर लिख देना है। तो ज्वार भाटा की जो उत्पत्ति है वो चंद्रमा, सूर्य तथा पृथ्वी का पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण बल है। ठीक है, सूर्य, चंद्रमा और पृथ्वी का पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण, मतलब एक दूसरे के ऊपर ये जो बल लगाते हैं इसकी वजह से ज्वार भाटे आते हैं। इसके स्थान पर या इसके आगे सॉरी आप लोग जो है अपकेंद्रीय बल का नाम भी ले सकते हैं कि पृथ्वी जो है अपकेंद्रीय बल भी लगाती है, एक सेंटर से दूर जो है एक बल कार्यरत होता है जिस वजह से भी ज्वार देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये चूंकि छोटा शब्द छोटा जो है प्रश्न था इसलिए इसका उत्तर ये हो जाएगा। उम्मीद करता हूं ये सात प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। चलिए आठवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। किस महासागर की धाराएं ऋतु परिवर्तन के साथ अपनी दिशा बदल लेती हैं? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे लिए। क्यों भाई महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि हम लोगों ने जलधाराओं के बारे में पढ़ा था, तो जलधाराओं में मैंने प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर और हिंद महासागर की जलधाराओं के बारे में बताया था। तब मैंने हिंद महासागर में बताया था कि जब मानसून की ऋतु आती है तो ये ऊपरी जलधारा है, मतलब उत्तरी जो विषुवतीय जलधारा है ये नहीं चलती, मतलब ऋतु के अनुसार परिवर्तन हो रहा है। जैसे कि मानसून की ऋतु आ रही है तो नहीं चल रही है, शीत ऋतु में चल रही है, तो यहाँ पर ऋतु परिवर्तन के साथ जो जलधाराएं चलती हैं वो सिर्फ हिंद महासागर में ही देखने को मिलती हैं, याद रखिएगा।
तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? हिंद महासागर। तो उम्मीद करता हूं आठवां प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए नवा प्रश्न देख लेते हैं। अगुलहास गर्म जलधारा क्या है? ठीक है, अगुलहास जो गर्म जलधारा है इसके बारे में आप लोगों से पूछा जा रहा है। जनरली जो जलधाराएं खासकर जिनका नाम ऐसा है कि वो किसी महाद्वीप से आप लोग उसको गैस नहीं कर सकते, जैसे कि कुछ जलधाराएं ऐसी हैं जैसे कि पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जलधारा, तो आप गैस कर पाएंगे कि यार हो सकता है ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी साइड बह रही हो, या पूर्वी कोई जलधारा है तो पूर्व साइड बह रही हो किसी महाद्वीप के। लेकिन यहाँ पर जब इस तरीके की जल जलधाराएं आ जाती हैं ना अगुलहास, तो इसमें हम गैस नहीं कर पाते और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये जलधाराएं बेहद महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो अगुलहास गर्म जलधारा क्या है आप लोगों को बता देना है। सही आंसर है कि मेडागास्कर द्वीप। मेडागास्कर द्वीप कहाँ है? आप सभी को पता है कि ऑस्ट्रेलिया सॉरी अफ्रीका जो महाद्वीप है, मान लीजिए अफ्रीका महाद्वीप है, इसके यहां पर सदर्न टिप में आप लोगों को नजर आएगा एक द्वीप जिसको हम लोग बोलते हैं मेडागास्कर। क्या नाम है? मेडागास्कर द्वीप है। और इस द्वीप के दक्षिण में मोजाम्बिक धारा व मेडागास्कर धारा मिलकर एक हो जाती हैं। तो यहां पर दो जलधाराएं मिलती हैं और एक हो जाती हैं, और ये जो संयुक्त जलधारा है ये अगुलहास गर्म जलधारा के नाम से जानी जाती है। याद रखिएगा, मोजाम्बिक की धारा और इस द्वीप के नाम पर ही जो जलधारा है मेडागास्कर की धारा, दोनों जलधाराएं मिलती हैं और दोनों के मिलने से प्लस होने से एक जलधारा बनती है जिसको बोलते हैं अगुलहास की गर्म जलधारा। गर्म जलधारा याद रखिएगा, कोई क्वेश्चन ऐसा भी बन सकता है कि अगुलहास की जो जलधारा है वो कौन सी है, गर्म है ठंडी है, तब आप लोगों को पता होना चाहिए कि ये गर्म जलधारा है। ठीक है, और गर्म और ठंडी के बारे में ये तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि विषुवत वृत्त से विषुवत वृत्त से जो जलधाराएं चल रही हैं वो गर्म होंगी, ध्रुवों से जो जलधाराएं चलेंगी वो ठंडी होंगी। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को नवा प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए दसवें नंबर का प्रश्न देख लेते हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कहां आता है? वैकल्पिक प्रश्नों में भी देख चुके हैं। विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा आता है फंडी की खाड़ी में। कहां पर? विश्व का सबसे ऊंचा ज्वार भाटा कनाडा के नोवा स्कोशिया में। ठीक है, ये जगह भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कनाडा के नोवा स्कोशिया में स्थित फंडी की खाड़ी में आता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने दस प्रश्न देख चुके हैं, पांच वैकल्पिक और पांच अति लघुत्तरीय। उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को वीडियो वीडियो में जो है मज़ा आ रहा होगा, आप सभी प्रश्नों के उत्तर गेस कर पा रहे होंगे, मन में उनका उत्तर भी दे रहे होंगे, और जो जो द्वीप समूह आ रहे हैं या जलधाराएं आ रही हैं उनको आप मैप पर मैप पर जो है वो देख रहे होंगे, ऐसी मैं आशा करता हूँ। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है, और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए अब हम अति लघुत्तरीय के बाद कुछ लघुत्तरीय प्रश्नों को देख लेते हैं। ठीक है, बड़े उत्तर हम लोगों को देने होंगे इन प्रश्नों में। सबसे पहला लघुत्तरीय प्रश्न है, तरंगों और धाराओं में अंतर स्पष्ट करें।
भाई धाराएं और तरंगें क्या होती हैं हम लोग को बताना है। अगर हम लोग चाहें तो ऐसा एक चार्ट बनाकर कॉलम के रूप में अंतर बता सकते हैं, आप चाहें तो पॉइंट में बता सकते हैं, जैसा आपका मन करे। लेकिन थीम पता होनी चाहिए कि भाई तरंगें दरअसल क्या होती हैं। तो तरंग हम लोग देख भी चुके हैं, एनर्जी का नाम है, धाराएं क्या है, जल की गति है। तो ये एक अंतर तो हम लोगों को बहुत अच्छे से पता है। तो चलिए देख लेते हैं। तरंगों का जल ऊपर नीचे तथा आगे पीछे हिलता है, वह अपना स्थान छोड़कर आगे नहीं बढ़ता। याद रखिएगा, तरंगों में जल अपना स्थान छोड़कर आगे नहीं बढ़ता, ऊपर नीचे आगे पीछे होता रहता है बस। लेकिन धारा में क्या होता है, तो धाराओं में जल अपना स्थान छोड़कर आगे बढ़ता है। याद रखिएगा, धाराओं में जल अपना स्थान छोड़कर आगे बढ़ जाता है क्योंकि पवनें धक्का देती हैं। ठीक है, जैसे कि व्यापारिक पवनें हैं, व्यापारिक पवनें अगर आकर मिल रही हैं तो जल धारा जो है बना दे रही हैं और जल आगे बढ़ रहा है। तो इस तरीके से तरंगें जो होती हैं वो अपने ही स्थान पर आगे पीछे होती हैं जल के कारण, और जो धाराएं होती हैं उसमें जल अपना स्थान छोड़कर आगे बढ़ जाता है। दूसरा अगर हम अंतर देख लें तो तरंगें केवल जल तल तक सीमित रहती हैं, तरंगों का वेग वायु के प्रचलन पर निर्भर करता है। तो तरंगें क्या होती हैं, जल तल मतलब ऊपरी सतह तक ही सीमित होती हैं। लेकिन अगर हम धाराओं की बात करें तो धाराएं पर्याप्त गहराई तक प्रभावकारी होती हैं। कहने का मतलब यह है कि अगर मान लीजिए कहीं पर महासागर है, पानी जो है बहुत गहराई तक है, तो तरंगें जो पैदा होंगी वो यहीं पर होंगी ऊपरी सतह पर, लेकिन जलधाराएं जो हैं वो अंदर भी गहराई में भी गति करती हैं। याद रखिएगा, तो धाराएं पर्याप्त गहराई तक प्रभावकारी होती हैं। धाराएं स्थायी पवनों के प्रभाव से चलती हैं। स्थायी पवनें हमें पता है, ध्रुवीय पवनें हम लोगों ने देखा है, पशुआ पवनें देखा है, व्यापारिक पवनें देखा है। तो इनके प्रभाव में भी पवनें चलती हैं और ठंडे तटों को गर्म कर देती हैं। याद रखिएगा। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ ठंडे तटों को ही गर्म करेंगी, गर्म तटों को भी ठंडा कर देती हैं। कई बार गर्म जलधारा अगर ठंडे क्षेत्रों में जाती हैं तो वहां पर उस क्षेत्र को गर्म कर देती हैं, और ठंडे क्षेत्रों से जो जलधाराएं आती हैं वो विषुवतीय क्षेत्रों को गर्म कर देती हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने तरंग और धाराओं के दो अंतर बहुत अच्छे से देख लिए हैं। तीसरा अंतर और देख लेते हैं, तो तरंगों का आकार जल की गहराई पर निर्भर करता है। भाई अगर बहुत गहरा समुद्र है, खुला समुद्र है तो तरंगें बड़ी बड़ी उठेंगी, और अगर उथला समुद्र है, पानी कम है, तो तरंगें छोटी छोटी जो है वो चलेंगी। धाराओं की अगर हम लोग बात करें तो धाराएं सदैव विशाल आकार की होती हैं। आप ऐसा समझ सकते हैं कि धाराएं मतलब क्या है, एक समुद्र है बड़ा सा और उसमें कई सैकड़ों नदियां जो हैं वो बह रही हैं। ठीक है, धाराएं कुछ नहीं है, आप नदियों को ही समझ सकते हैं। जैसे नदियां एक निश्चित दिशा में बहती हैं बहती हैं ना, ऐसे ही विशाल जलराशि है, उसमें विभिन्न नदियां हैं, वो अलग अलग डायरेक्शन में बह रही हैं और उसी को हम लोग बोल रहे हैं धाराएं। इसलिए तो बोला जा रहा है बोला जा रहा है कि सदैव विशाल आकार की होती हैं। इनके मिलने वाले क्षेत्र मछलियों से भरे रहते हैं। इनके मिलने वाले मतलब गर्म और ठंडी जलधाराओं के मिलने वाले। जैसे हम लोगों ने अटलांटिक प्रवाह में देखा था कि जब गल्फ स्ट्रीम की धारा और लेब्राडोर की धारा मिलती है न्यू फाउंडलैंड के पास, न्यू फाउंडलैंड के पास जब जो ये दोनों धाराएं मिलती हैं तो यहाँ पर कोहरा छा जाता है। गर्म और ठंडी पानी की ये जो स्थिति होती है, दोनों पानी जब मिलते हैं तो जलवायु बहुत अच्छी होती है। कई बार यहाँ पर प्लैंकटन के लिए आदर्श स्थिति पैदा हो जाती है, छोटे छोटे पेड़ पौधे उग जाते हैं, उनको खाने के लिए छोटी मछलियाँ आती हैं, फिर बड़ी मछलियाँ आती हैं और यहाँ पर ये जो पूरा क्षेत्र है ये मछली पालन का केंद्र बन जाता है। ऐसा ही एक क्षेत्र हम लोगों ने जापान के पूर्व साइड देखा था, याद आ रहा है? जापान के पूर्व साइड उत्तरी प्रशांत महासागर में देखा था। कमेंट करके मुझे बताइए वो क्षेत्र किन दो जलधाराओं के कारण बना था। ठंडी और गर्म जलधाराएं, ऐसा मैं हिंट दे दे रहा हूं, एक ठंडी जलधारा है, एक गर्म जलधारा है। यहाँ पर कोहरा पैदा होता है, इसलिए आप आप लोगों ने टाइटैनिक जो है मूवी देखी होगी, तो टाइटैनिक जो जहाज था उसके डूबने का एक कारण ये भी था कि उस समय जो था कोहरा बहुत ज़्यादा हो गया था, जिस वजह से जहाज को चलने में दिक्कत पैदा हो रही थी और वो जो है टकरा गया था एक बड़े विशाल बर्फ की राशि से। ठीक है, खैर तीसरा अंतर हम लोगों ने देख लिया है। चौथा अंतर देख लेते हैं। तरंगें स्थायी होती हैं और सदा बनती बिगड़ती रहती हैं। धाराएं सदा स्थायी होती हैं। ठीक है, जो तरंगें होती हैं वो स्थायी होती हैं। स्थायी का मतलब होता है कि कोई जरूरी नहीं है हमेशा बनेंगी, कभी कभी ये बिगड़ती भी जो है रहती हैं, लेकिन धाराएं हमेशा स्थायी होती हैं। गर्म जलधाराएं तो वो चलती रहेंगी, ठंडी जलधाराएं तो वो चलती रहेंगी। वैसे यहाँ पर तरंगें स्थायी की जगह अस्थायी शब्द भी लगा हो सकता है, आप चाहें आपके एक्सप्लेनेशन पर निर्भर करता है। आप सिर्फ एक पॉइंट भी लिख सकते हैं कि तरंगें सदा बनती बिगड़ती रहती हैं, लेकिन धाराएं स्थायी होती हैं तथा निरंतर निश्चित दिशा में बहती हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं आप लोगों को तरंग और धाराओं के बारे में जो मैंने अंतर बताए ये चार अंतर बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। आप चाहें तो तरंगों के ये चार अंतर इस साइड वाले वो भी याद रख सकते हैं अगर तरंगों पर टिप्पणी करने को आ जाए। आप चाहें तो धाराओं के राइट साइड वाले जो अंतर हैं वो भी याद रख सकते हैं, क्योंकि एक सेपरेट प्रश्न ऐसा बन सकता है कि भाई धाराओं पर टिप्पणी लिखें और किन्हीं चार ठंडी या गर्म जलधाराओं के नाम बताएं। तो उम्मीद करता हूं ग्यारहवां प्रश्न, एक लघुत्तरीय प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बारहवां प्रश्न देख लेते हैं, सारगेसो सागर से आप क्या समझ सकते हैं? सारगेसो सागर क्या होता है आप लोगों को बताना है। तो मैं आप लोगों को बताऊं तो हम लोगों ने एक गल्फ स्ट्रीम की धारा देखी थी। गल्फ स्ट्रीम की धारा लेब्राडोर की धारा से मिल रही थी, कोहरे वाला क्षेत्र अभी मैंने बताया। फिर एक कनारी की धारा होती है जो ठंडी जलधारा होती है, और इनके बीच का इनके बीच का एक क्षेत्र, ठीक है, गियर्स इसको बोलते हैं, जायरे भी बोलते हैं कई बार। इनके बीच का जो क्षेत्र है वो घास के लिए एक आदर्श स्थिति पैदा करता है। इनके बीच का ये जो क्षेत्र है ये घास के लिए आदर्श स्थिति पैदा करता है और इस घास को बोला जाता है सारगेसो सागर। ठीक है, तो चलिए इसका उत्तर हम लोग देख लेते हैं। उत्तरी अटलांटिक में, ठीक है, उत्तरी अटलांटिक महासागर की बात हो रही है, गल्फ स्ट्रीम, कनारी तथा उत्तरी विषुवतीय धाराओं के बीच स्थित। एक बार मैं आप लोगों को मैप पर बताने की कोशिश करता हूं, ठीक है, महाद्वीप नहीं बना रहा हूं, आप ऐसे समझ जाइए कि उत्तरी विषुवतीय जलधारा होती है, हमें पता है, और ये जब ऊपर की ओर मिलती है तो गल्फ स्ट्रीम की धारा का रूप ले लेती है। मैं यहाँ पर बना दे रहा हूँ गल्फ स्ट्रीम, ठीक है। इसी तरीके से कौन कौन सी धाराएं बोली है, गल्फ स्ट्रीम, और ये गल्फ स्ट्रीम की धारा ही उत्तर में निकल जाती है, इसको हम उत्तरी अटलांटिक प्रवाह बोलते हैं। फिर कनारी की धारा, कनारी की धारा जो एक ठंडी जलधारा है, इसको मैं डैश के रूप में बना रहा हूं, ठीक है। तो ये कौन सी जलधारा है, ये कनारी की जलधारा है, ये ठंडी जलधारा है, याद रखिएगा, ठीक है। तथा उत्तरी विषुवतीय, ये वाली कौन सी जलधारा है, ये उत्तरी उत्तरी विषुवतीय जलधारा है, ठीक है। इनके बीच का एक साइकिल या चेन जो है वो निर्मित हो जाती है, जिस वजह से क्या होता है देख लेते हैं। तो उत्तरी अटलांटिक में गल्फ स्ट्रीम, कनारी तथा उत्तरी विषुवतीय धाराओं के बीच स्थित शांत जल के क्षेत्र को सारगेसो सागर कहते हैं। इनके तट पर मोटी समुद्री घास तैरती है, मतलब यहां पर तट पर हमें मोटी समुद्री घास देखने को मिलती है। घास को पुर्तगाली भाषा में सारगेसम कहते हैं। क्या बोलते हैं? सारगेसम बोलते हैं, जिनके नाम पर इसका नाम सारगेसो सागर रखा गया है। और ये बहुत बड़ा क्षेत्र है, याद रखिएगा, ये बहुत बड़ा विशाल क्षेत्र है। लगभग इसका क्षेत्रफल है ग्यारह हजार वर्ग किलोमीटर, ठीक है। बहुत बड़े क्षेत्रफल में मोटी मोटी घासें जो हैं वो देखने को मिलती हैं। कई बार जहाज भी फंस जाते हैं अगर इस एरिया का ध्यान ना रखा जाए तो, जब एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो। तो इसका जो क्षेत्रफल होता है लगभग ग्यारह हजार वर्ग किलोमीटर होता है। आप लोगों को याद रखना है बहुत अच्छे से। सारगेसो सागर बहुत इंपॉर्टेंट है, I am P लगा लीजिएगा इसको। जलधाराओं वाले जो चित्र दिया गया है ना आपको एन सी ई आर टी की बुक में, उसमें भी इसका नाम लिखा गया है। कई बार लोग क्या करते हैं, सारगेसो सागर नाम से कोई सागर होगा ऐसा सोचते थे, नहीं नहीं तो घास का नाम है, ठीक है। चलिए तेरहवें नंबर का प्रश्न हम लोग देख लेते हैं। ज्वार भाटा नौ संचलन को किस प्रकार प्रभावित करता है? ज्वार भाटा नौ संचलन से कैसे संबंधित है भाई, कैसे प्रभावित करता है? ज्वार के समय जो है पानी में बढ़ोतरी होती है, जलस्तर ऊपर हो जाता है, तो कई बार नौकाएं जो हैं वो तट पर आ जाती हैं। अक्सर गांव वगैरह में आप लोगों ने देखा होगा कि जब नाव वगैरह चलती है, छोटी छोटी नाव से गांव में जो है एक किनारे से दूसरे किनारे जाते हैं, तो जब पानी कम होता है तो नाव चलाने वाला नाव थोड़ी पहले रोक देता है। फिर आप नाव से उतरते हैं, फिर अपना पैर जो है वो ऊपर करते हैं या फिर पैंट ऊपर करते हैं और थोड़े थोड़े पानी में चलकर आप तट पर जाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा। अगर पानी ज़्यादा होगा तो नाव क्या होगी, एकदम तट तक आ जाती है। बस ऐसा ही होता है। ज्वार के समय जब पानी बढ़ जाता है ना, तो जो जहाज भारी होते हैं, ठीक है, जो गहरे जहाज होते हैं वो तट पर आ जाते हैं, क्योंकि पानी की ज़रूरत होती है जहाज़ों को तट पर लाने के लिए। लेकिन जब ज्वार नहीं होता तो जहाज़ों को पहले ही रुकना पड़ता है। कई बार क्या होते हैं, इससे मिनरल्स वगैरह भी आ जाते हैं। तो नौ संचलन में किस प्रकार मदद होती है, बस हमें इतना बताना है। तो नदी मुखों या रिवर माउथ पर स्थित बंदरगाहों तक साधारणतः जहाज नहीं पहुंच सकते।
किंतु ज्वार से जल की मात्रा इतनी अधिक हो जाती है कि जहाज बंदरगाह तक सुगमता से पहुंच जाते हैं और माल उतारने के बाद गहरे सागर में वापस आ जाते हैं। इस प्रकार ज्वार भाटे के कारण ही हुगली नदी तथा टेम्स नदी पर क्रमशः कोलकाता तथा लंदन जैसे बंदरगाह बन गए हैं, जिनका दोनों देशों के साथ विश्व में भी महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, तो कोलकाता है, लंदन है, ये ज्वार भाटे के कारण एक महत्वपूर्ण बंदरगाह बन गए हैं। ज्वार आते हैं तो बहुत समय के साथ जो है जहाज जो है यहाँ पर आते हैं और समय से निकल जाते हैं, कई बार भाटे के साथ वापस भी हो जाते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये तेरहवां प्रश्न बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इस प्रकार हम लोगों ने वैकल्पिक प्रश्न देख लिए हैं, अति लघुत्तरीय प्रश्न देख लिए हैं और लघुत्तरीय प्रश्न देख लिए हैं। अब बारी है दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को हल कर लेने की। पहला दीर्घोत्तरीय प्रश्न है, ज्वार भाटा क्या है, इसके प्रमुख प्रकार बताने हैं और इसके महत्व का वर्णन करना है। बहुत ही महत्वपूर्ण कंप्लीट प्रश्न आप लोगों से यहाँ पर पूछ लिया गया है। उम्मीद कर रहा हूं आप लोगों को वीडियो पसंद आ रही होगी, मजा आ रहा होगा पढ़ने में। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। चलिए हम इस प्रश्न का उत्तर जान लेते हैं। समुद्र का जल स्तर सदा एक सा नहीं रहता, यह नियमित रूप से दिन में दो बार ऊपर उठता है तथा नीचे उतरता है। समुद्री जलस्तर के ऊपर उठने को क्या बोलते हैं? ज्वार बोलते हैं, टाइड बोलते हैं, और नीचे उतरने को भाटा या एब बोलते हैं। पूर्णमासी या अमावस्या के ज्वार की ऊंचाई अन्य दिनों की अपेक्षा बीस प्रतिशत अधिक होती है। मतलब इस समय दीर्घ ज्वार जो है देखने को मिलते हैं और ये महीने में दो बार होती है। तो जनरली महीने में क्या होता है, एक अमावस्या एक पूर्णिमा पड़ती है और इस समय दीर्घ ज्वार की स्थिति देखने को मिलती है, मतलब जलस्तर बढ़ जाता है। ज्वार भाटे के प्रकार यानी टाइप्स ऑफ टाइड्स की अगर हम लोग बात करें तो ज्वार भाटा को उसकी आवृत्ति तथा ऊंचाई के आधार पर वर्गीकरण किया जा सकता है। इसकी आवृत्ति और ऊंचाई के आधार पर हम लोग ज्वार भाटे का वर्गीकरण करते हैं। एक बार हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं कि किस प्रकार वर्गीकरण किया गया है। सबसे पहले वर्गीकरण किया गया है आवृत्ति के आधार पर, ठीक है, टाइड्स बेस्ड ऑन फ्रीक्वेंसी, मतलब कितनी बार आते हैं। तो सबसे पहला जो वर्गीकरण है वो है अर्ध दैनिक ज्वार, जिसको हम लोग बोलते हैं दैनिक ज्वार और मिश्रित ज्वार में वर्गीकृत कर सकते हैं। ऊंचाई के आधार पर अगर हम लोग देखें तो वृहद ज्वार भाटा यानी स्प्रिंग टाइड और निम्न या लघु ज्वार भाटा यानी नीप टाइड के रूप में इसे वर्गीकृत करते हैं। अब हम लोग चाहें चाहें एग्जाम की डिमांड के अनुसार या तो इसको समझा भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर समझाने को नहीं कहा गया था, सिर्फ प्रकार बताने को कहा गया था। यदि इसमें प्रश्न में गुंजाइश होती है, आपके शब्द यदि बचते हैं तो आप चाहें तो वृहद ज्वार सॉरी यहाँ पर वृहद ज्वार भाटा, दैनिक और मिश्रित ज्वार को समझा सकते हैं। मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों को एक्सप्लेन किया है, लेकिन मेरे हिसाब से शब्द बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, चित्र भी आप लोगों को बनाना पड़ेगा। लेकिन कई बार मान लीजिए कुछ प्रश्न ऐसे आते हैं जो दो या दो से अधिक प्रश्नों से मिलकर बनते हैं, जैसे कि यही प्रश्न यहाँ पर दो तीन प्रश्नों को मिला दिया गया है, महत्व भी पूछ लिया है, प्रकार भी पूछ लिए हैं, ज्वार भाटा क्या होता है ये भी पूछ लिया गया है। तो कई बार प्रश्न का कोई हिस्सा हमसे नहीं बनता, मान लीजिए भाटे का महत्व हमें नहीं पता, तो हम चाहें तो इस ये जो हम लोगों ने टाइप्स बताए हैं ना, इन टाइप्स को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके बता सकते हैं। एग्जामिनर जो है वो नंबर हमें दे देगा, ठीक है। अगर हम इंपॉर्टेंस ऑफ the Tide की बात करें तो नदी मुखों पर समुद्री जहाज आसानी से प्रवेश कर पाते हैं, जैसे कोलकाता में हुगली नदी। तो कई बार जो नदी तट होते हैं उनमें जहाज जो है आसानी से प्रवेश कर जाते हैं, क्योंकि पानी जो है वो बढ़ जाता है। याद रखिएगा, पानी बढ़ता है तो जहाजों को सहूलियत हो जाती है। दूसरा अगर हम लोग महत्व देखें तो मछली पकड़ने वाले नाविक भाटे के साथ समुद्र में अंदर जाते हैं और ज्वार के साथ बाहर आ जाते हैं। तो कई बार पानी उतरता है तो उसके साथ जो नाविक होते हैं मछली पकड़ने के लिए चले जाते हैं, और जब ज्वार आता है तो वापस आ जाते हैं, उनकी मेहनत थोड़ी कम हो जाती है। ज्वार भाटे से तटीय नगरों की गंदगी व प्रदूषण साफ हो जाता है। भाई तटों पर मान लीजिए बहुत प्लास्टिक, गंदगी, घास सब कुछ है, पानी का स्तर बढ़ा, वो गंदगी जो है भाटे के साथ अंदर चली जाती है, दूर हो जाती है वो गंदगी। ज्वार भाटे से बहुत ही बहुमूल्य वस्तुएं हमें समुद्री किनारे पर प्राप्त हो जाती हैं, जैसे कि शंख हो गया, सीप हो गया, घोंघे, ये कई बहुमूल्य वस्तुएं हमें ज्वार भाटे से ही प्राप्त होती हैं, क्योंकि ज्वार से अंदरूनी बहुमूल्य खनिज तट पर ला दिए जाते हैं और भाटे के साथ वापस हो जाते हैं, ठीक है। ज्वार भाटे के कारण समुद्री जल गतिमान रहता है, जिससे शीत प्रदेशों में पानी नहीं जम पाता। क्या होता है कि शीत प्रदेशों में सामान्यतः हमेशा ठंड पड़ती है तो हो सकता है पानी जम जाए, लेकिन ज्वार भाटा क्या होता है, पानी की गतिशीलता को बताता है। अब भाई फ्रिज है, फ्रिज में बर्फ जमाने के लिए क्या ज़रूरी है कि आप थोड़े समय तक उस पानी को स्थिर रखें। आप बार बार जाएंगे, फ्रिज खोलेंगे, पानी को हिलाएंगे तो बर्फ जमेगी क्या? नहीं जम सकती। तो बस ऐसे ही है यहाँ भी ज्वार भाटे। अगर ध्रुवीय प्रदेशों में आप लोग ऐसे प्रदेशों में जहाँ जाते हैं और मान लीजिए वहाँ पर ठंड बहुत ज़्यादा होती है, तो वहाँ पर ज्वार भाटे के कारण बर्फ नहीं जम पाती, जम जाएगी तो बहुत दिक्कत पैदा हो जाएगी। ज्वार भाटे से विद्युत निर्माण भी किया जा सकता है, ठीक है। बहुत से क्षेत्रों में इस प्रकार की ऊर्जा प्राप्त की जा रही है, जैसे आपके एन सी ई आर टी की बुक में पश्चिम बंगाल का उदाहरण दिया गया है। अब मैं जो बोलता हूं ना कि जैसे पश्चिम बंगाल का उदाहरण दे दिया गया है तो सिर्फ सुनना नहीं है, बुक खोलना है और ज्वार भाटे के महत्व में पश्चिम बंगाल की किस जगह का उदाहरण दिया गया है याद रखना है, ठीक है। ऐसे ही तैयारी होती है, ऐसा नहीं कि कहानी जैसा आप प्रश्न जो है समझ लिया और चल दिए। अब यहाँ पर क्या है, मैं पूरा चैप्टर आप लोगों को नहीं समझा सकता ना, यहाँ पर सिर्फ प्रश्न जो है यहाँ पर हम उनके उत्तर डिस्कस कर रहे हैं। इसलिए आप जाइए कि पश्चिम बंगाल की किस जगह की बात हो रही है जहाँ बिजली निर्माण किया जा रहा है। ऐसे तो विश्व में बहुत सी जगह बिजली निर्माण का कार्य ज्वार भाटे की मदद से किया जा रहा है, आप लोगों को याद रखना है। चलिए लास्ट प्रश्न आज की इस वीडियो का, महासागरीय धाराएं किन्हें कहते हैं, इनकी उत्पत्ति के कारण बताइए। महासागरीय धाराएं, जल का गतिमान होना, इसको ही हम महासागरीय धाराएं बोलते हैं, है ना, लेमन लैंग्वेज में अगर हम लोग देखें तो। तो इनकी उत्पत्ति आखिरकार क्यों होती है, हमें उन कारणों को भी बता देना है। सबसे पहले कहते किसको हैं जलधाराएं, एक बार देख लेते हैं। तो महासागरों के एक भाग से दूसरे भाग की ओर विशेष दिशा में जल के निरंतर प्रवाह को, पानी के निरंतर प्रवाह को महासागरीय धारा कहते हैं। याद रखिएगा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर अगर पानी जा रहा होता है तो, ठीक है। धाराओं के उत्पन्न होने के कारण यानी causes of origin of currents की अगर हम लोग बात करें तो पृथ्वी के परिभ्रमण संबंधी कारण, अंतःसागरीय तथा महासागरीय कारक सभी जो हैं धाराओं के उत्पन्न होने के लिए जिम्मेदार होते हैं। सबसे पहले अगर हम लोग देखें ताप तापक्रम की भिन्नता, समुद्र का खारापन और घनत्व में भिन्नता, जिसको हम लोगों ने एन सी ई आर टी की बुक में इस चैप्टर में प्राथमिक कारणों के रूप में जाना है, याद आ रहा है ना। तो तापक्रम में भिन्नता के कारण भी जलधाराएं उत्पन्न होती हैं। हमें पता है पूरी पृथ्वी पर ताप समान रूप से नहीं है। ध्रुवीय क्षेत्र और अगर हम विषुवतीय क्षेत्रों की बात करें तो विषुवतीय क्षेत्रों पर तापमान ज़्यादा होता है, ध्रुवीय क्षेत्रों पर तापमान कम होता है और यहाँ पर जलधाराएं चलती हैं ध्रुवीय क्षेत्रों से विषुवतीय क्षेत्रों की तरफ और विषुवतीय क्षेत्रों से ध्रुवीय क्षेत्रों की तरफ। समुद्र का खारापन यानी लवणता भी धाराओं को जो है गतिमान करती है। अधिक खारा जो जल होता है उसमें घनत्व अधिक होता है और कम खारा जल होता है उसमें घनत्व कम होता है और अधिक घनत्व से कम घनत्व की ओर जलधाराएं चलती हैं। घनत्व में भिन्नता और लवणता में भिन्नता, ये दोनों ही टॉपिक आपस में जुड़े हुए हैं। तो ये पृथ्वी के परिभ्रमण और अंतःसागरीय और महासागरीय कारक जो है ये हैं। दूसरे अगर हम लोग देखें बाह्य कारकों की अगर हम बात करें तो वायुदाब और वाष्पीकरण, ये भी जलधाराओं को जो है पैदा करते हैं। वायुदाब, हमें पता है कि पृथ्वी में विषुवतीय जो क्षेत्र है वहां पर वायुदाब कम होता है, ध्रुवीय क्षेत्र वहां पर वायुदाब अधिक होता है, तो अधिक वायुदाब से भी कम वायुदाब की तरफ कई बार जलधाराएं चलती हैं। वाष्पीकरण और वर्षा भी जलधाराओं को पैदा करने में, गति देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। और तीसरा कारण है धाराओं की दिशा व रूप में परिवर्तन लाने वाले कारक। जैसे कई बार तट तट की आकृति ही वैसी हो जाती है, जैसे हम बोलते हैं ना किसी जगह की ज्योग्राफी ऐसी है कि वहां के लोग ऐसे हो जाते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से तट तट की जो दिशा होती है वो जैसी होती है धाराएं भी वैसा ही आकार ले लेती हैं, उस तरीके से मुड़ जाती हैं। कई बार महासागरीय तल की आकृति भी जो है वो धाराओं को पैदा करने में महत्वपूर्ण रोल प्ले करती है। मौसमी परिवर्तन भी धाराओं को पैदा करते हैं, जैसे कि हम लोगों ने मानसून क्षेत्र, जो खासकर हम उत्तरी हिंद महासागर की बात बोलें तो यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु में उत्तरी विषुवतीय धारा जैसी धारा नहीं चलती। मानसूनी जो धाराएं होती हैं, मानसूनी पवनें जो होती हैं, उन्हीं का शेप ले लेती हैं जो है जलधाराएं, मतलब मौसमी परिवर्तन भी जलधाराओं को पैदा करने में महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। फिर प्रचलित स्थायी हवाएं, हमें पता है हमारी पृथ्वी पर तीन स्थायी हवाएं चलती हैं। एक हम लोगों ने पढ़ा हुआ है व्यापारिक पवन, दूसरा हम लोगों ने पढ़ा हुआ है पछुआ पवन और तीसरा हम लोगों ने पढ़ा हुआ है ध्रुवीय पवन। तो व्यापारिक, पछुआ और ध्रुवीय पवनों के प्रभाव में भी जलधाराएं चलती हैं, जिसको हम प्रचलित स्थायी हवाएं या पवनें कहते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं ये जो प्रश्न है बहुत विस्तार से हम लोगों ने डिस्कस किया है, बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इस प्रकार हम लोगों ने पंद्रह प्रश्न देखे हैं। मुझे लगता है ये पंद्रह प्रश्न बेहद महत्वपूर्ण थे। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है, मज़ा आया है पढ़ने में, तो चलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और कोई डाउट होता है तो बिना हिचके कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। इसी तरीके से सी बी एस ई बोर्ड के साथ Delhi board, Bihar board, U P board, M P board और rajasthan board में मैग्नेट ब्रेन्स आप लोगों को क्लासेस प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी मैग्नेट ब्रेन्स चैनल द्वारा चलाई जा रही हैं। W W W dot magnet brains dot com ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट थी और इसका इंटरफेस आप लोग जो है यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर सारे कोर्सेज आप लोगों को सिंक्रोनाइज वे में नज़र आ जाएंगे, किसी भी तरीके की कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होगी और दिक्कत होती है तो हम है ना। डे टू डे अपडेट्स के लिए आप हमारे सोशल मीडिया चैनल्स को फॉलो कर सकते हैं। जिन सोशल मीडिया चैनल्स पर हम उपलब्ध हैं वो हैं यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप चैनल। आपको करना क्या है, इन सभी चैनल्स को सब्सक्राइब कर लेना है। आज की इस वीडियो को ढेर सारा प्यार देना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और डाउट की स्थिति में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके डाउट पूछ लेना है। ई नोट्स और ई बुक्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.